तो इतने सारे बच्चों की जिम्यदारी होगी हफ्ते में इसको देखने की ठीक है तो कैसा लगा पेड़ लगा के हम यहाँ पर ना चाय पानी पीते हैं और कुछ खाना वना खाते हैं क्योंकि दो बजन वाला है और जो खाम भी लग रहा है तो उसके लिए चाय जरूरी है पहाड़ों तो हमारे आते आते ना बारिस भी रुख गई है और सामने का व्यू देखे कितना प्यारा लग रहा अभी तो तो सबसे पहले आप सभी को नमस्कार पढ़नाम पहला उमीद करते हैं कि सभी ठीक होंगे और हम एकदम बढ़िया है तो दिन की सुरुवात हुरी है आज रामगड ब्लॉग में पढ़ता है और जिला नैनिताल और बिच खाली जो है हमारे ब्लॉग से कहना चाहिए कि रिमॉट गाओं ही है क्योंकि जो इसकी दूरी है रामगड से यहां आने तक का 21 किलोमेटर है और 21 से 25 किलोमेटर इतना होगा और आज हम आये हैं बिच खाली क पीछे है पूरा मैदान इसकूल का और ग्राउंड है प्लेग्राउंड तो यहां पर हम लोगों ने इसके साइट साइट पूरे जो सो प्लांट होते हैं वह सैपलिंग यहां पर लगा दी है जिसमें देयोदार है आवला है क्योंकि स्कूल की बाउंडरी में हम यही यह होते हैं और उसके लिए फिर जो बड़ी क्लास है यानि कि 9 और 10 वाले बच्चे हैं तो उनको लेकि हम लोग ना यहां पर प्लांटेशन कर रहे हैं और हम लोगों को सरकावी काफी सपोर्ट मिला है क्योंकि जो मैम लोग हैं उन्होंने बोला कि आप दो क्लास को ले ली प्लांटेशन तो चलिए फिर आपको भी दिखाता है हम लोग कैसे कर रहे हैं बच्चों के सांथ प्लांटेशन और बच्चे कैसे भागीदार हो रहे हैं इस प्लांटेशन के वो भी आपको देखने को मिलें का इस प्लांटेशन के सांथ आपको बोला विए फिर बच्चों को अब शुप्रबाद तो नहीं खाना भी था लिया तो हमारी तरब से आप सभी को बहुत सारी शुकाम नहीं तो हम लोग चिराग से हैं आपने चिराग से लिए ना शुक्तित यहां पर स्थिख्या में हम जैसे जो गरीब बच्चियां होती हैं तो उनको पड़ाने में मदद करते हैं तो हमारा एक अब प्रोग्राम है यहां से नीची जिछाली का जंगल है तो यह दो बड़ी बार से हाथ ख़रा करेंगे कि अ तो आपको पता यहां से नीके पेर लगा रहे हमारे चाहने तो आज हमने एक जिए जो कारिकर्ण रखते हैं वह आप लोगों के साथ रखते हैं कि आप लोग लगा ओगे थे हम्हेम लगांगे तो हम पे लगांगे और मिलकी लगांगे और साथ में आपने उसकी क्या करना है रक्ष्य करनीए तो हम रक्ष्य हो देहने और दिन तो दो इस फ़ी बड़े दें अठो ही लोग lesson कि यतना बढ़ रहा है सो हमारे तो यहां पर वो जगह जगह पर केंप लगाती है तो इस पानी को लेके जो हमारे वाउ में नॉले दाहरे होते हैं आप लोगो ने तो देखे हैं नॉले दाहरे दिया क्टै तो इससाल रिचार्च करने के लिए हम लोग वहां पे चोड़े बनाते हैं पीट बनाते हैं और यह जोड़े को करने का काम है और किस चीज का पे लगा ड़ा रहे बताओ आपने कैसा लगा आपको पीर लगा के बचाना है इसको ठीक है तो इसका नाम क्या रखें एक नाम दो इसको पूरा बताओ क्या नाम रखने है देवदार क्या होता है सदा बहार होता है ना हमेशा तो इसको सदा बहार वाला नाम दो ठीक है अब इसको आपने पानी भी देना है इसक गर में और वियर दोनाने के लिए चैने लगा दिया यहां पर एक देष्दार का मैं तो इनको जिम्यदारी इसा पेड़। आपका नंबर कॉन सना है? ग्रूप का 3 है ना? आप न्युक्त तो इतने सारे बच्चों की जिम्यदारी होगी हफ्ते में इसको देखने की ठीक है तो कैसा लगा पेड़ लगा के ठीक है चलो अब दूसरा पेड़ आउना का लगाना है तो आप दूसरी जगह भी ऐसे ही बनाने आपने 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 कर दाद दो की दिवांक जरै घाजिड ग्रवावद कर दिवागा जरी इंगर आंधिने दादी जाजिद में आये दादी मुति भुदि न ऐड बररी त्ली एइपे-त्रय कर दद्री कि मात्र districts शीं कि ऐडमी मस्वार शाथी जाए। विल्मनल सब्रीजिय मात्र न ambiguous है दूर्मिन वह निर्मिन भी बिला में बल्मनल में भुदिंजदो से लástरे द्धी कि अनंगे मथह कोड़ है। वो ठीक से एड़ी एगे फोड़े है थोड़े इसकी भोगए एक है नो असके साथ अब भी है तो अब ही हमाची यह सब पहले कुछ आता है क्या क्या थता है इंडर क्यों लगाते हैं लोग आपके शीजन रहे चाहिए अपके शुट नियुक्त कर लेका चाले हैं जाए है थेंक्यू सर आपने इतना सारा टाइम दिया हमको तो हम लोग स्कूल से आ गए हैं और इसकूल में छुटी होगी और सभी टीचर्स को हमने थेंक्यू बोल दिया हैं और हमारे साथ ही हैं उधर यानि कि हम तीन स्कूल लेके आए हैं मैं प्रतिक्षा और हरिता तो इन लोगों यहां साइड किया और मैंने इधर किया तो अभी चलते हैं क्योंकि उपना बारिस वाला मौसम हो रहे हैं यह लोग तो हम लोग बारिस में भीगते भागते आ गए हैं नेगी टी स्टाल में तो हमारे साथ कैसा रहा प्रोग्राम अच्छा और बहुत अच्छा लगा तो अगर क्या बना है कि समो से टाइम लगेगा अच्छा तो बारिस रिम जिम चली हुई है और हमारे तीन स्कूटी यहां पर और हम चलेंगे अंदर तो हमारे आते आते ना बारिस भी रुग गई है और सामने का व्यूव तो देखे कितना प्यारा लग रहे तो हम लोग अभी जा रहे हैं फिर से ऑफिस और सब लोग अलग अलग जाए कोई आगे है कोई पीछे और मेरा आस्ते में रुग गई और जहां पर मेरे को व्यूव नजर आते हैं वहां पर तो मेरा दिल लग जाता है पहाड़ों में थोड़ा बहुत भीग भाग के आ भी गए हैं तो बारिस में अगर ना भीगो तो उसका भी फिर कुछ कहा नहीं जाता है तो इसलिए बारिस में थोड़ा भीगना भी बनता है